नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे और आपके YouTube चैनल पे। आप सब लोग जैसे रोज आते हैं और रोज ढेर सारा प्यार देते हैं, उसके लिए बहुत ज्यादा शुक्रिया। और इसी मेहनत और लगन से हम काम करते रहेंगे, आप लोगों तक सच्चाई और सत्य पहुंचाने की भरपूर कोशिश करेंगे और बहुत सारे टॉपिक से आपको इंट्रोड्यूस करेंगे, आपको रूबरू कराएंगे बहुत सारी शख्सियात से। तो आज फिलहाल हमने सोचा कि हम आज जो है क्रिकेट मैच का you know हर जगह पे जोर शोर चल रहा है, लोग काफी मसरूफ है क्रिकेट मैच देखने के लिए। कुछ लोग इंडिया को सपोर्ट कर रहे हैं हमारे भारत से, तो कुछ लोग न्यूजीलैंड को सपोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि ऑब्वियसली जो भारत के अपोज में खेलता है, ऑब्वियसली अगर पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान के लिए वो दोस्त होता है। सो, हमें यहाँ पे पाकिस्तान से ज्वाइन किया है एक फेमस यूट्यूबर है, इनकी शायद जितनी भी तारीफ की जाए कम है, किसी भी तारुफ की मोहताज नहीं है। Ribha Imran has joined us today, तो इनके साथ बातचीत करेंगे। सबसे पहले तो रिभा जी आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमारे लिए व्यूअर्स के लिए टाइम निकाला और आपका मैं बहुत स्वागत करना चाहूंगी। A very warm welcome for you कि आपने टाइम निकाला और हमारे व्यूअर्स के लिए आप हाजिर हुए। Thank you so much.
Faika, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने यूट्यूब फैमिली के लिए मुझे इनवाइट किया और व्यूअर्स बहुत बहुत शुक्रिया कि आप हमें सपोर्ट करते हैं और हमसे प्यार करते हैं और आप फ़ाइका के चैनल को लाज़मी सब्सक्राइब करें।
Thank you so much Ribha once again क्या आप मेरे पॉडकास्ट पे आती है, टाइम निकालती है, हमारे व्यूअर्स के लिए बातचीत जो होती है। उम्मीद करते हैं कि जितने भी मुद्दों पे हम बातचीत करते हैं वो फैक्चुअल साबित हो हमारे व्यूअर्स के लिए और उनमें जो है ट्रू इंफॉर्मेशन साबित हो। वेल, आज के मैच की अगर हम बात करें तो आज जो है इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड है, तो बीइंग इन पाकिस्तानी सबसे पहले आपसे जानेंगे लाइक आप किस टीम को सपोर्ट कर रही है और आप मतलब आपके इस टाइम पे क्या सेंटिमेंट्स है इस मैच को लेकर?
फ़ाइका, सबसे पहली बात यह है कि देखिए सेंटिमेंट्स तो यकीनन मेरे सपोर्ट में ही है, क्योंकि मैं यही चाहती हूँ कि जो worldcup है वो अ, एशिया में ही रहना चाहिए और मैं अ, भारत को अपने से अलग नहीं समझती, बल्कि मैं यही समझती हूँ कि वो भी मेरा कंट्री है, जैसे पाकिस्तान मेरा कंट्री है, जैसे मुझे पाकिस्तान से मोहब्बत है उस तरह मुझे हिंदुस्तान से मोहब्बत है। और ऑफ कोर्स मैं यही चाहती हूँ कि हिंदुस्तान जीते और जीत का सेहरा और जिस तरह इंडिया की परफॉर्मेंस रही है, यानी कि मैंने पूरा मैच देखा, विराट कोहली की जो परफॉर्मेंस थी आउट क्लास थी, रोहित शर्मा की परफॉर्मेंस थी वो भी आउट क्लास थी, बहुत ज़बरदस्त उन्होंने रन्स बनाए और विराट कोहली ने तो फिफ्टी फिफ्टीथ अपनी सेंचुरी जो है उसको अचीव, माइलस्टोन अचीव कर लिया है और ये बहुत बड़ी अचीवमेंट है विराट कोहली के लिए और मेरे ख़्याल से विराट कोहली के फैन सिर्फ़ हिंदुस्तान में नहीं हैं बल्कि पाकिस्तान में भी उनके बहुत ज़्यादा फैन्स हैं जो कि उनके परफ़ॉर्मेंस के हवाले से उनको बहुत पसंद करते हैं। क्योंकि मैं रिसेंटली जब देख रही थी ना अ, फ़ाइका जब मैंने अ, विराट कोहली की पूरी जर्नी देखी, तो मैंने वो पूरी एक डॉक्यूमेंट्री बनाई हुई थी यूट्यूब पे, तो मैंने वो वीडियो जब देखी और उस पे मैंने रिएक्शन भी दिया था। मेरे ख़्याल से मेरे ये जो रिएक्शन वाला चैनल है उस पे मैंने रिएक्शन भी दिया था और मैं तब भी यही कह रही थी कि मैं मैं बहुत बड़ी फ़ैन हूँ अ, विराट कोहली की क्योंकि उनकी परफ़ॉर्मेंस इतनी अ, ब- अच्छी है और इंडिया और पाकिस्तान में नहीं सिर्फ़ उनको पसंद किया जाता बल्कि उनकी परफ़ॉर्मेंस को वर्ल्ड वाइड बहुत पसंद किया जाता है। और उसके साथ-साथ आपने देखा अगर आज की मैच की बात करें तो आज की मैच में विराट कोहली ने फिर सेंचुरी से भी ऊपर काम कर दिए और आपने देखिए सब उसको उनको इतना प्यार करते हैं और वो सबकी उम्मीदों पे पूरा उतरते हैं। सबसे बड़ी बात ये है क्योंकि जब आप आपकी किसी के साथ कंसर्न होते हैं ना, जब आप किसी से उम्मीद क- अ, लगाते हैं तो फिर वो वो शख़्स पे प्रेशर ज़्यादा हो जाता है और वो ना स- वो मतलब उस प्रेशर को भी अ, फ़ेस करते-करते वो अपनी परफ़ॉर्मेंस को भी अच्छा दिखा रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि उन्होंने काफ़ी एफ़र्ट किया और अ, डिज़र्व करते हैं वो एप्रिसिएशन को ना सिर्फ़ हिंदुस्तान में बल्कि पाकिस्तान में भी वो इस एप्रिसिएशन को बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा जो है वो अ, डिज़र्व करते हैं। और मैं उनके लिए दुआ-गो हूँ और कि इसी तरह वो सेंचुरीज़ पे भी सेंचुरीज़ जो है वो अचीव करते रहें और इसी तरह इंडिया का नाम और पूरे एशिया में अ, मैं तो अलग समझती नहीं हूँ किसी को अ, पूरे एशिया में हिंदुस्तान का नाम जो है वो रोशन करें और अपनी कंट्री के लिए अ, हर इंसान काम करता है और अगर वेस्ट से मुकाबले की बात आ जाती है तो मैं हिंदुस्तान को हमेशा से ऑल्दो हर मैटर्स में अपना समझती हूँ लेकिन जब वेस्ट से मुकाबले की बात आती है तो मैं अ, बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती हूँ। वो कह ऐसा लगता है कि जैसे अपने घर की बात हो। और अगर बात करें आज की परफ़ॉर्मेंस की तो यकीनन इंडिया जीतेगा जिस तरह इंडिया की परफ़ॉर्मेंस रही है ओवरऑल the match इस बार बाज़ी जो होगी वो इंडिया की होगी और मैं बड़ी अ, पुरजोश तरीके से मैंने इंडिया की सारी परफ़ॉर्मेंस देखी और अम अम, लिटरली मुझे था कि ये बहुत अच्छा मैच वैसे सब मैचेज़ में आपको पता है जब इंडिया के साथ होता है तो इंडिया अ, इस बार जो है ओडीआई में बहुत ज़्यादा अच्छी परफ़ॉर्मेंस दिखा रहा है शुरू से अगर अ, पिछला भी एक पर अ, रिकॉर्ड देखा जाए तो। तो मुझे पूरी उम्मीदें हैं कि इस बार भी इंडिया जो है आज का मैच जो है वो जीत जाएगा और मैं बड़ी खुश हूँ कि जो है इंडिया ने बड़ा अच्छे स्कोर्स किए हैं।
हुँ।
अब अगर न्यूज़ीलैंड की बात कर लें अ, तो वो आपके सामने है कि वो क्या परफ़ॉर्मेंस दिखा रहे हैं और मैंने परफ़ॉर्मेंस शुरू होने से पहले ही एक लाइव किया था अपने प्रोग्राम में जिसमें मैं यही कह रही थी कि इंडिया बहुत अच्छा परफ़ॉर्म कर रही है और वही जीतेगी और जीत का सेहरा आज यकीनन इंडिया के नाम होगा।
बिल्कुल। बात तो सही है इंडिया कई मैचेज़ में ब- इस साल की अगर हम बात करें तो कई बार जो है इंडिया ने बहुत मेहनत की है और कई मैचेज़ जीते हैं। तो वेल आपकी टीम की बात करें, पाकिस्तानी टीम जो है प- इस बार अ, मतलब उन्होंने कफ- कई मतलब मैचेज़ को मतलब उन्होंने अ, हार खाई है मा- उम, यू नो हमसे क- कई बार शिकस्त खाई है। तो आप हमें बता दें कि क्या फ्लॉज़ रहे, आपको क्या लगता है कि क्या-क्या ड्रॉबैक्स रहे उस चीज़ के कि पाकिस्तानी टीम
बहुत ज़्यादा ड्रॉबैक हैं, बहुत ज़्यादा ड्रॉबैक्स हैं अ, फ़ाइका देखें पाकिस्तानी टीम की इस बार परफ़ॉर्मेंस अच्छी नहीं रही नहीं रही। हालाँकि अ, हम लोगों की बड़ी अ, बड़ी उम्मीदें वाबस्ता हैं और मेरे ख़्याल से हम ही फ़ूल हैं कि हम लोग उम्मीदें लगाते हैं अ, इस टीम से जिस पे अ, ना तो हम उन प्लेयर्स को अ, ट्रेनिंग अच्छे से दे रहे होते हैं, ना उनमें इन्वेस्टमेंट अच्छे तरीके से कर रहे होते हैं। इवन कि मैनेजमेंट जो है वो बड़ा अ, पुअर रोल जो है वो एक हमारी अ, टीम को जो है वो और ज़्यादा फ्लरिश या और ज़्यादा उनको अ अ, मतलब ट्रेनिंग देने में अ, मेरे ख़्याल से ट्रेनिंग एक बहुत बड़ी वजह है कि ट्रेनिंग अच्छी नहीं मिल रही दैट्स व्हाई जो जब वो इंटरनेशनल लेवल पर जब परफ़ॉर्म करते हैं तो चीज़ों को अच्छे तरीके से लेकर नहीं चलते हैं।
बिल्कुल।
और <unintelligible> तो डिसअपॉइंटेड अ, डिसअपॉइंटमेंट तो है कि अच्छा परफ़ॉर्मेंस नहीं दिखाया इस बार पाकिस्तानी टीम ने और मुझे बड़ा दुःख है।
हुँ। अच्छा, आपके एक प्लेयर ने वहाँ पे बोला था कि ये लोग बिरयानी खाते हैं। काफ़ी वायरल हुआ था, तो उसपे आप क्या कहना चाहोगे?
बिरयानी बिरयानी नहीं मिल रही हाँ, बिर- आप लोगों ने भी तो हैदराबाद बरी- बादी बिरयानी खिलाई है ना। हमारी टीम को इतना शुगल लगा ना कसम से इस चीज़ पे। हँस-हँस के बुरा हाल हो गया। मैंने कहा यार कसम से तुम लोग खेलने गए हो, क्या कर रहे हो?
ऑब्वियसली तो बात तो बिल्कुल सही है। वेल उम, इंडिया अ, इंडिया हर बारी चूँकि it's not about only sports तो इंडिया हर चीज़ में तरक्की कर रहा है और काफ़ी अच्छा लगता है जब अपनी कंट्री को इंसान तरक्की करता हुआ देखता है। जब अ, अपनी कंट्री को इंसान सक्सेस की तरफ देखता है तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है और काफ़ी ज़्यादा गर्व महसूस होता है कि हम भी इस कंट्री का, हम भी इस मुल्क का पार्ट है, हम भी इस अ, मुल्क का हिस्सा है। वेल आपकी लास्ट पर आखिर पर इंडियन फैन्स के लिए कोई मैसेज जो भी इंडियन टीम के अ, फैन्स हैं, क्रिकेट टीम के फैन्स हैं जो इंडिया को सपोर्ट करते हैं या फिर जितने भी हमारे भारतवासी हैं, चूँकि यहाँ पे बहुत सारे भारतवासी हमें देख रहे हैं, आपको देख रहे हैं, उनके लिए क्या मैसेज रहेगी और लास्ट पे आप इंडियन टीम, क्रिकेट टीम की टीम के लिए क्या बोलना चाहोगे?
अच्छा। सबसे पहले मैं यहाँ पे बोलना चाहूँगी कि दिल दिल के अरमाँ आँसुओं में बह गए, हम प्यार करते-करते भी तन्हा रह गए। वो इसलिए बोल रही हूँ बिकॉज़ मेरी बड़ी ख़्वाहिश थी कि अ, एज़ अ जर्नलिस्ट मैं वहाँ पर आके कवरेज कर सकूँ। लेकिन ऑब्वियसली सर्कमस्टेंसेस उस हिसाब के नहीं है और कोशिश मेरी ये भी है कि मैं बाबा का इलाज करवा सकूँ वहाँ से आकर इंडिया से। तो चीज़ें आप समटाइम्स आपके फ़ेवर में नहीं होती हैं, आप चाह कुछ और रहे होते हो लेकिन होता कुछ और है। लेकिन उसपे भी अ, कि माइट पॉसिबल कोई बेहतरी है, लेकिन मेरी दिली ख्वाहिश है कि मैं वहाँ पर आकर ज़रूर कवरेज करूँ और इस पूरे मैच को मैं अ, जो है खुद कवरेज करना चाहती थी अपने अ, चैनल के तवस्सुत से वहाँ पर आकर, लेकिन ऑब्वियसली वो ये पॉसिबल अ, फ फॉर the time नहीं हो सका और आगे पता नहीं कि होता है कि नहीं होता।
हुँ।
लेकिन अ, पहली लाइन इसलिए मैंने ये कही थी कि दिल के अरमां आँसुओं में बह गए, हम प्यार करने करके भी जो है वो तन्हा रह गए, अभी तो यही हालात हुए हुए हैं। तो बाकी इंडियन टीम अ, टीम जो है वो अच्छा परफ़ॉर्म कर रही है, मुझे बड़ी खुशी होती है उनकी परफ़ॉर्मेंस देखकर, जो चीज़ अच्छा जो लोग अच्छा अपनी मेहनत से प्रूव करते हैं ना, तो मैं बहुत ज़्यादा एप्रिशिएट करती हूँ उनको हमेशा से। और आपको पता है कि मुझे कभी भी मैंने फ़र्क नहीं किया, मुझे हिंदुस्तानी टीम मुझे ऐसा लगता है कि वो हमारी अपनी टीम है। इसी तरह जीत का सेहरा अपने सर सजाते रहें, यूँ ही तरक्की करते रहें, खुश रहें, आबाद रहें और हिंदुस्तान का नाम जो है इसी तरह रोशन करते रहें और लव you Virat Kohli.
Okay, तो आप विराट कोहली की फै फैन हैं।
मैं तो हर क्रिकेटर की फ़ैन हूँ जो अच्छा परफ़ॉर्म करता है। मैं हर उस इंसान की फ़ैन हूँ जो अच्छा परफ़ॉर्म करता है, जो मेहनत करता है, जो बेईमानी नहीं करता, जो मुनाफ़िक़त नहीं करता, मैं हर ची उस इंसान की फ़ैन हूँ।
तो फिर आप पाकिस्तानी टीम की बिल्कुल भी फैन नहीं है क्योंकि वो मेहनत नहीं करते।
अ देखिए क्रिटिसिज़्म क्रि क्रि क्रिटिक क्र देखिए क्रिटिसिज़्म का तो हर इंसान को सामना है।
वो सिर्फ़ बीफ और बिरयानी खाते हैं।
अगर हम अ, इंडियन अ, सॉरी पाकिस्तानी क्रिकेट टीम से ही जाके पूछेंगे ना, आप देखें पिछली डिबेट मैंने क अ, कल इस पे ही की थी कि पाकिस्तान के अ अ, मोहम्मद आमिर बॉलर हैं। अ, वो नो वो क्रिटिसाइज़ कर रहे थे पीसीबी को, मैनेजमेंट को कि ओडीआई में जो मैच हुआ, ये ट्विटर पे उनकी क्लिप बड़ी ज़्यादा वायरल थी और मैंने उस पे इंटरव्यू भी प्रोग्राम भी किया। तो देखिए क्रिटिसिज़्म ह हम उनसे वो कहते हैं ना जिस लगत अ, जिस अब ये प पंजाबी मुझे ठीक से हालाँकि मेरी अ, मतलब मैं पंजाबन हूँ लेकिन मुझे ठीक से पंजाबी बोलनी नहीं आती। जिस लग जिस तन लगे ते ओही तन जाने। ये यहाँ पे कहावत है, यानी कि जिसके तन लगती है वही जानता है उस दर्द को, कोई दू दूसरा आके उसको महसूस भी नहीं कर सकता जब तक वो उससे सफ़र ना कर रहा हो। तो यहाँ पर ये बात कोट करने का मकसद सिर्फ़ अ, फ़ाइका यही है कि जब आप अ अ, म अ अ, जिस चीज़ से गुज़र रहे होते हो ना उसका एहसास किसी को नहीं होता और अ, अगर क्रिकेट टीम की बात करें ना या अ, क्रिकेटर्स की बात करें, तो ऑब्वियसली वो क्रिटिसाइज़ करते हैं पीसीबी को कि हमें उस तरह ट्रेनिंग नहीं दी जाती, हमें उस तरह वो नहीं किया जाता, ये नहीं किया जाता और पाकिस्तानी अ, पाकिस्तानी लोगों को उनसे बड़ी अ, उम्मीदें वाबस्ता हैं और थी भी और अब शायद जो मायूस कुन हालात चल रहे हैं कि वो ऐसे ही लौटे हैं। लेकिन चलें अ, जिस तरह हम लोगों की सर्कमस्टेंसेस हैं उस हिसाब से उन्होंने कोशिश तो की ना, उस चीज़ के लिए एप्रिशिएटेड। बाकी मेहनत करें और अ, ये है कि मेहनत करने वाला कभी भी ज़ाया नहीं जाता, मेहनत आपकी कभी भी रायगा नहीं जाती। रिज़ल्ट्स पे फ़ोकस ना करें, सिर्फ़ और सिर्फ़ मेहनत करें और जो मेहनत करता है ना, एक ना एक दिन ज़रूर उसकी मेहनत दिखाई देती है। अगर आप ये समझेंगे कि आप मेहनत नहीं करेंगे और कोई दुआओं पे आपको जिता देगा तो ऐसा नहीं होगा।
बिल्कुल रिबा, बात सही है, जो मेहनत करेगा उसको उसका फल मिलेगा।
मेहनत करना।
Same is happening with Indian cricket team. So एक बार इंडियन क्रिकेट टीम के लिए मैं ये बोलना चाहूंगी कि I love you India, I love Indian cricket team and I love my country. जो भी चीजें हो रही है, I am so happy and I am so glad कि I am the part of this country, I am the you know वो एक हिस्सा हूं मैं इस कंट्री का, एक मतलब क्या कहते हैं कि इस कंट्री में रह रही हूँ और बहुत ज्यादा खुशी होती है जब अपने प्लेयर्स को तरक्की करता हुआ देखते हैं इंटरनेशनल लेवल्स पे, नेशनल लेवल्स पे, वो हमारा नाम रोशन करते हैं, हमारी कंट्री का नाम रोशन करते हैं, क्योंकि उन लोगों से कई लोगों के सेंटिमेंट्स, कंट्रीमेंट्स के सेंटिमेंट्स, उनकी फीलिंग्स जुड़ी होती है, उनके कई भावनाएं जुड़ी होती है और कैसे उन भावनाओं को रखते हैं और कैसे भारत को आगे लेके जाते हैं। सलाम है उन सभी प्लेयर्स पे। और आपका भी बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे लिए टाइम निकाला, हमारे व्यूअर्स के लिए टाइम निकाला। और आ, क्या होगा आज के मैच में, कौन जीतेगा? इंशाल्लाह हमें पूरी उम्मीद है कि इंडिया इस बार भी हमें निराश नहीं करेगा, पिछली बार की तरह जैसे वो खेल चुका है, जैसे वो अपनी मेहनत दिखा चुका है, आज भी इंडिया ही जीतेगा। आप सब लोग भी देखते रहे कि आगे क्या होने वाला है, आगे भी आपको दिखाते रहेंगे। तब तक के लिए आप जुड़े रहे। बाकी जय हिंद, जय भारत, जय Kashmir। Thank you so much.
Thank you.